बिवानी महेंदरगर लोगसभा सांसद चोदी धरंबीर सिंग ने लोगसभा स्तर में सपीकर के स्मच अपने विचा रखते हुए किसानों के हितों की बात की और देश की इस सबसे बड़ी पंचायत में उन्होंने बड़ा ब्यान देती हुए कहा कि कोल्ड स्टोर जैसी विवस्ता न होने से किसानों को बड़ी समस्याओ का सामना करना पड़ता है इसलिए आपके माध्यम से सरकार से प्राथना है कि हमारे छेतर में इस बात पर ध्यान दे और इस परकार का परभन करवाए ताकि किसानों को कोई नुक्सान ना हो सांसद ने टमार्टर मामले पर बोलते हुए कहा कि आज कल मुंबई हो या दूसरे परदेश जहां पर टमार्टर आलू सहीत अनेक सबजियां 40-50 रुपे किलो भी नहीं मिलती है पीछे मेरे छेतर में किसानों का टमार्टर एक रुपे में भी नहीं खरीदा जा सकता था किसान के टमार्टर को ना सरकार ने खरीदा और ना ही एक रुपे में किसी और ने खरीदा जिससे किसानों को बड़ा नुक्सान हुआ है यदि cold store होते तो किसानों को इस परकार के नुकसान से बचाया जा सकता था और ये भाव भी नहीं बढ़ेंगे कहा कि cold store नब बनाने के कारण किसानों की सबजिया एक रुपे में भी नहीं खरी दी गई किसानों ने अपने tomato की फसल सड़कों पर डालनी पड़ी उन्होंने कहा कि इसके लिए कोई अच्छा पर बन दोना चाहिए ताकि किसानों को नुकसान से बचाया जा सके